हेलो फ्रेंड्स, Testwala के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दृष्टि समसामयिक घटना चक्र की ये आज हमारा चौथा वीडियो है। इससे पहले हमने इसके तीन वीडियो बना दिए हैं। आप उन वीडियो को देखने के लिए आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं, आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी जो करंट अफेयर्स की, और भी इसमें कई सारे वीडियो हैं। इस्पात के उत्पादन में देखिए वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन की रिपोर्ट है 2023 की। इसमें नंबर एक पे आपका चीन है, उसके बाद आपका भारत आता है, फिर जापान और फिर संयुक्त राज्य अमेरिका आता है। तो आपको बस ये याद रखना है कि इस पे नंबर एक पे चीन है और सेकंड पे आपका इंडिया है, ठीक है। देश का पहला ग्रीन स्टील ब्रांड दिसंबर 2022 में नागरिक उड्डयन एवं इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के द्वारा दिल्ली में पहला green steel brand Kalyani Ferresta ये लॉन्च किया गया था। आपको इसका नाम याद रखना है, आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि देश का पहला ग्रीन स्टील ब्रांड कौन सा है, कल्याणी फेरेस्टा इसका नाम है, ठीक है। इसे कल्याणी समूह द्वारा लाया गया है, ठीक है। ये आरईसी को महारत्न का दर्जा, आरईसी को महारत्न का दर्जा प्राप्त हुआ है। इसके साथ ही अब कुल बारह कंपनियां हैं जो महारत्न की कैटेगरी में आती हैं, ठीक है। आपको बस ये इन बारह इनके नाम याद रखने हैं, ठीक है। जैसे कि बेल है, बीपीसीएल है, आपका कोल इंडिया लिमिटेड है, गेल है, इस तरीके से आपको ये नाम आप याद रखिएगा कि इनमें से कोई सा कोई सा आपसे पूछा जा सकता है। राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति 2022, 21 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति 2022 को मंजूरी प्रदान की। यह नीति पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान की पूरक है। बस आपको इतना याद रखना है कि ये 2022 में ये नीति आई है, ठीक है। इसके बाद है आपका ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2022। ये इंडेक्स क्या बताता है कि वैश्विक स्तर पर जो स्टार्टअप का इकोसिस्टम है वह किस देश में अच्छा है, ठीक है। तो भारत में उन्नीसवीं रैंक है, पहले नंबर पे आपका यूएसए है। तो आपको इतना याद रखना है कि भारत का इसमें एक स्थान की सुधार होते हुए ये उन्नीसवें स्थान पर आ गया है, ठीक है। बस अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक घटनाक्रम देख लेते हैं कुछ। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2023 ये कौन जारी करता है? इसको अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के द्वारा जारी किया जाता है। इस बार की रिपोर्ट का शीर्षक था आ रॉकी रिकवरी, ठीक है। इस रिपोर्ट में जो भारत की अर्थव्यवस्था में वृद्धि 2022 के लिए 6.8 परसेंट बताई गई थी, जबकि 2023 एवं 24 के लिए यह 5.9 एवं 6.3 का अनुमान बताया गया है, ठीक है। आपको याद रखना है। इसके बाद है आपका एशियन डेवलपमेंट आउटलुक 2023, यह एशियाई विकास बैंक एडीबी के द्वारा जारी किया जाता है। इस रिपोर्ट के अनुसार 2021 और 22 के लिए विकासशील एशिया की जीडीपी वृद्धि दर क्रमशः सात दशमलव दो प्रतिशत एवं चार दशमलव दो प्रतिशत दर्ज है, ठीक है। ये आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। भारत में सबसे मूल्यवान हस्तियाँ रणवीर सिंह हैं, ठीक है। इसके अलावा भारतीय क्रिकेटर विराट कोहली को इन्होंने पीछे छोड़ा है और शीर्ष स्थान प्राप्त किया है, जबकि आलिया भट्ट 2022 में 102.9 मिलियन डॉलर ब्रांड वैल्यू के साथ चौथे स्थान पर है।
विश्व में अरबपतियों की सूची ये फोर्ब्स जारी करता है। तो अरबपति हैं, टॉप पे रहे हैं, इसमें आपका बर्नाल्ड अर्नोल्ट है, बर्नार्ड अर्नोल्ट है, इसके बाद एलन मस्क और जेफ बेज़ोस हैं, ठीक है। तो ये आप याद रख लीजिएगा। भारत में यहाँ पे भारत की तरफ से इसमें तीन भारतीय अरबपति हैं, जिसमें मुकेश अंबानी ये नब्बे स्थान पर हैं, गौतम अडानी चौबीसवें स्थान पर हैं तथा शिव नाडार ये पचपनवें स्थान पर हैं। हारून ग्लोबल रिच लिस्ट, इसमें भी आपके बर्नार्ड अर्नाल्ट ही हैं, ये पहले स्थान पर, ये फ्रांस से हैं। सेकंड पे आपके एलन मस्क हैं, इसके बाद आपके थर्ड स्थान पर बर्ट्रेंड प्यूच एंड फैमिली, ये फ्रांस से हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। आपका वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2022, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसको जारी कौन करता है? यूएनडीपी के द्वारा इसको जारी किया जाता है। यूएनडीपी का फुल संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम तथा ऑक्सफोर्ड गरीबी एवं मानव विकास पहल ओपीएचआई द्वारा संयुक्त रूप से इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है। इस बार की रिपोर्ट की जो थीम है वह थी unpacking deprivation bundles to reduce multidimensional poverty. इसमें कुल 111 देश में रहने वाले 6.1 बिलियन लोगों को शामिल किया जाता है। भारत में सब शीर्ष पाँच जो राज्य हैं सबसे अधिक गरीबी वाले, उसमें टॉप पे आपका बिहार आता है। बिहार में लगभग इक्यावन दशमलव नौ एक प्रतिशत गरीब जनसंख्या रहती है। इसके बाद आपका झारखंड आता है, फिर आपका उत्तर प्रदेश आता है, चौथे नंबर पे आपका मध्य प्रदेश है, इसके बाद आपका मेघालय और पाँचवें नंबर पे ये दोनों संयुक्त रूप से पाँचवें स्थान पर मेघालय और असम है, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, आपके टॉप पाँच याद रखने हैं आपको। आपका केरल जो राज्य है वह सबसे कम गरीब जनसंख्या वाला है, यहाँ पे जीरो दशमलव सात एक प्रतिशत जनसंख्या है, ठीक है। इसरो का R L V L E X mission दो अप्रैल 2023 को इसरो ने दोबारा उपयोग किए जा सकने वाले प्रक्षेपण यान, जिसे आप आर एल वी कहते हैं, रीयूज रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल, इसका सफल परीक्षण किया। इसरो ने डी आर डी ओ और भारतीय वायुसेना के सहयोग से aeronautical test range Chitradurga Karnataka में इस मिशन का संचालन किया। विश्व का प्रथम three D printed rocket Terran one है, आपको ये नाम याद रखना है। 22 मार्च 2023 को विश्व का पहला थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट ये टेरॉन जिसका नाम है, फ्लोरिडा संयुक्त राज्य अमेरिका के Cape Canaveral space force station से प्रक्षेपित किया गया। यह पृथ्वी की जो लो अर्थ ऑर्बिट है उसमें पहुंचने में विफल रहा, लेकिन बस आपको यहाँ पे यही याद रखना है कि ये पहला थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट है, ठीक है। इसे आ, मतलब जो थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक है उसके माध्यम से इस रॉकेट को बनाया गया है, ठीक है। बस आपको याद इतना याद रखना है।
इसके बाद है आपका मेगा टॉपिक्स का नियंत्रण पुनर्प्रवेश सफल रहा। सात मार्च 2023 को सेवा मुक्त किए गए मेगा टॉपिक्स वन उपग्रह का पृथ्वी के वायुमंडल में नियंत्रित पुनः प्रवेश कंट्रोल्ड री एंट्री सफलतापूर्वक पूर्ण हुआ। इसके बाद यह उपग्रह प्रशांत महासागर में उतारा गया। तो ये आपका मेगा ट्रॉपिक्स जो सैटेलाइट है, ये मौसम से संबंधित था और भारत और फ्रांस का संयुक्त ये जो परियोजना थी उसके तहत इसको छोड़ा गया था। ठीक है, अब ये इसका मिशन कंप्लीट हो चुका है। मतलब इस जो ये जो रॉकेट है इसका मतलब जितना इसका जीवन काल था वो पूरा हो चुका है, तो इसको इसको प्रशांत महासागर में उतार दिया गया है। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। बृहस्पति आपका सौरमंडल का सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह बन चुका है। तीन फरवरी 2023 को यह घोषणा की गई, जिसमें 12 नए उपग्रह बृहस्पति के खोजे गए हैं। इस तरीके से इसके जो कुल उप उपग्रह हैं उनकी संख्या बढ़ के अब पंचानवे हो गई है। आपको केवल यहाँ पे यही याद रखना है कि बृहस्पति पे सर्वाधिक उपग्रह बृहस्पति के हैं। ठीक है, सेकंड पे आपका आता है शनि, जिसके तिरासी उपग्रह हैं। ठीक है, और जो बृहस्पति का सबसे बड़ा उपग्रह है उसमें आपका यूरोपा है, इसके बाद आपका गैनीमीड है और कैलिस्टो है, तो ये आप याद रखिएगा। इसके बाद है आपका अमीरात चंद्र मिशन। 11 दिसंबर 2022 को अमेरिका के फ्लोरिडा स्थित केप कैनेवरल स्पेस स्टेशन से फाल्कन 9 रॉकेट के द्वारा यह अमीरात चंद्र मिशन का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया। यह चंद्रमा पर लैंड करने वाला पहला अरब मिशन है, तो याद रखिएगा। इस मिशन के तहत राशिद जो नाम का रोवर है उसको चंद्रमा के नॉर्थ ईस्ट जो एरिया है वहाँ पे एटलस क्रेटर है उस पर उतारा गया है। ये कुर्सी के आकार का है और उसका जो वजन है वह दस किलोग्राम है। तो आपको केवल यहाँ पे ये याद रखना है कि अरब कंट्री का ये पहला जो चंद्रमा पे भेजा गया पहला मिशन है, जिसे स्पेस एक्स कंपनी के फाल्कन नाइन रॉकेट के द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। ठीक है, इसका भी स्थित Mohammed bin Rashid space centre ने जापान की एक कंपनी है आई स्पेस इंक, इसको इसके साथ अनुबंध किया था। तो आपको बस इतना ही याद रखना है यहाँ पे। मिशन डियर मून, ये दिसंबर 2022 में युसाकू माएजावा ने पहले नागरिक चंद्र पर्यटन मिशन के लिए विश्व भर से 10 मशहूर हस्तियों का चयन की घोषणा की। इसमें एक भारतीय देव जोशी भी शामिल हैं। इसके बाद है आपका नासा चंद्र मिशन, जिसमें पहली महिला अंतरिक्ष यात्री जाने वाली है आर्टेमिस टू। यह नासा का जो चंद्र मिशन कार्यक्रम है। 1972 में अपोलो 17 के बाद यह चंद्रमा पर पहला मानवयुक्त मिशन होगा। इसे 2023 में आर्टेमिस टू के द्वारा चार अंतरिक्ष यात्रियों को यहाँ पे भेजा जाएगा, जिसमें आपके Reid Wiseman, Victor Glover, Christina Hammock Koch और जेरमी हैंसन रहेंगे। तो जो क्रिस्टीना कोच हैं ये पहली महिला हो जाएंगे जो अंतर चंद्रमा पे जाने वाली पहली अंतरिक्ष यात्री होंगी। ठीक है, सबसे लंबा अरब अंतरिक्ष मिशन अप्रैल 2022 में सबसे लंबे अरब अंतरिक्ष यात्री मिशन की घोषणा की गई। आईएसएस हेतु छः माह लंबा यह मिशन 2 मार्च 2023 को लॉन्च किया गया। नासा के तत्वाधान में स्पेस एक्स के क्रू सिक्स मिशन के अंग के रूप में एक अमीराती अंतरिक्ष यात्री सुल्तान अल नियादी को आईएसएस पर भेजा गया है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, ये आईएसएस का फुल फॉर्म है। तो ये आपके यूएई के जो अंतरिक्ष यात्री हैं सुल्तान अल नियादी, ये जो आपका अंतरिक्ष स्टेशन है वहाँ पे जाएंगे, ये छः महीने वहाँ पे रहेंगे, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे याद रखिएगा कि ये प्रथम व्यक्ति होंगे अंतरिक्ष में जाने वाले, ये प्रथम व्यक्ति होंगे, ठीक है। यहीं पे आपका पहली महिला अरब अंतरिक्ष यात्री होंगी आपकी नोरा अलम अलमत रूसी, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। विक्रम एस ये भारत का पहला निजी प्रक्षेपण यान बन गया है, जिसको 2022 में विक्रम एस रॉकेट का प्रक्षेपण किया गया। यह रॉकेट आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र के साउंडिंग रॉकेट प्रक्षेपण परिषद से किया गया। Sky root aerospace private limited यह कंपनी है। यह पहली जो निजी क्षेत्र की जो स्पेस से रिलेटेड कंपनी है, ठीक है। निजी क्षेत्र द्वारा डिज़ाइन और निर्मित यह भारत का पहला प्रक्षेपण था, ठीक है। विक्रम एस के बारे में कुछ अन्य तथ्य जान लेते हैं। विक्रम एस भारत का पहला निजी प्रमोचन यान है, ठीक है। इसको Skyroot aerospace private limited Hyderabad के द्वारा इसका विकास किया गया है। विक्रम एस एकल चरण वाला, जो सिंगल स्टेज वाला ठोस प्रणोदक चलित सब ऑर्बिट रॉकेट है, ठीक है। विक्रम एस विश्व के कुछ चुनिंदा पूर्ण कंपोजिट प्रक्षेपण यानों में से एक है। इसके विकास में लगभग दो वर्षों का समय लगा। इसका जो नाम है ये भारत के जो अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई के नाम पर इसका नाम रखा गया है। चार मीटर का इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप, ये आपका टेलीस्कोप आपका उत्तराखंड में स्थापित किया गया है, तो आपको याद रखना है। आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान के देवस्थल वेधशाला परिसर में इसको स्थापित किया गया है। बस आपको यहाँ पे इतना ही याद रखना है। यह टेलीस्कोप 2450 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इस टेलीस्कोप का जो डिज़ाइन और निर्माण है बेल्जियम की एडवांस मैकेनिकल और ऑप्टिकल सिस्टम कॉरपोरेशन के द्वारा किया गया है। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 स्विट्जरलैंड स्थित वायु गुणवत्ता प्रौद्योगिकी कंपनी I Q air द्वारा वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 जारी की गई। इस रिपोर्ट में एक सौ इकतीस देशों के 7,323 शहरों को शामिल किया गया है, ठीक है। इसमें देखिए भारत आठवें स्थान पर रहा है। इस रिपोर्ट में चाड की राजधानी अंजामेना यह विश्व की सबसे प्रदूषित राजधानी के रूप में बताई गई है। इसके साथ ही जो विश्व की दूसरी सबसे प्रदूषित राजधानी है वह भारत की नई दिल्ली बन गई है। यहाँ बेंगलुरु में मेथेनॉल मिश्रित ईंधन से चलने वाली बसों का अनावरण किया गया है। केंद्रीय मंत्री गडकरी जी द्वारा इन बसों का अनावरण किया गया। इसमें एम डी फिफ्टीन पंद्रह प्रतिशत मेथेनॉल मिश्रित डीजल ईंधन का प्रयोग किया जाएगा। बैंडिकूट विश्व का पहला मैला ढोने वाला रोबोट है, तो याद रखिएगा आप, बैंडिकूट इसका नाम है। इसको केरल सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस, इसका आयोजन 3 से 7 जनवरी 2023 के मध्य नागपुर विश्वविद्यालय में किया गया। यह 108वीं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है, तो आपको यहाँ याद रखना है 108वीं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है। इसका जो आयोजन है वह नागपुर में किया गया तथा इसका जो विषय है वह रहेगा आपका महिला सशक्तिकरण सहित सतत सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। तो आपको यहाँ पे ये तीन पॉइंट याद रखने हैं। एक सौ आठवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस है, नागपुर में इसका आयोजन किया गया तथा इसके जो विषय या थीम है वह क्या रहेगी, तो आपको ये तीन चीज़ें याद रखनी है। इसके साथ ही भारतीय विज्ञान कांग्रेस की अध्यक्षता डॉक्टर विजय लक्ष्मी सक्सेना के द्वारा की गई, तो ये याद रखिएगा इसकी अध्यक्षता किसने की। इजरायली क्रिस्टल वैज्ञानिक अदा योनाथ एकमात्र ऐसी नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक थी जिन्होंने 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस में भाग लिया, तो याद रखिएगा आप। पहली हरित हाइड्रोजन मिश्रण परियोजना, यह 2003 जनवरी 2023 को भारत की पहली हरित हाइड्रोजन मिशन परियोजना की शुरुआत शुरुआत की गई। इस परियोजना की शुरुआत गुजरात के सूरत में की गई। यह परियोजना एनटीपीसी तथा गुजरात गैस लिमिटेड का संयुक्त प्रयास है। इस परियोजना में PNG piped natural gas network में हरित हाइड्रोजन का मिश्रण किया जाएगा। जम्मू एवं कश्मीर में पहली बार लिथियम की खोज हुई है। भारतीय भू वैज्ञानिक सर्वेक्षण ने जम्मू कश्मीर में पहली बार लिथियम की खोज से संबंधित रिपोर्ट प्रस्तुत की है। जम्मू कश्मीर के रियासी जिले में सलाल हेमाना क्षेत्र है, यहाँ पे 5.9 मिलियन टन लिथियम का अनुमान बताया गया है। प्रारंभिक जांच यह अनुमानित है। यहाँ पे आप याद रख यहाँ पे आप याद रखिएगा जो लिथियम है इसका सबसे महत्वपूर्ण उपयोग mobile phone, laptop, digital camera और इलेक्ट्रिक वाहनों में जो रिचार्जेबल बैटरी है उसके निर्माण में किया जाता है। लिथियम त्रिकोण विश्व आर्थिक मंच डब्ल्यू ई एफ के अनुसार विश्व में लगभग 60% अभिज्ञात लिथियम लैटिन अमेरिका में पाया जाता है, जहाँ पे तीन देश हैं, बोलीविया, अर्जेंटीना तथा चिली। ये लिथियम ट्रायंगल का निर्माण करते हैं, तो याद रखिएगा आप लिथियम ट्रायंगल, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। इसके बाद आपका जो सर्वाधिक लिथियम उत्पादक देश है वह आपका ऑस्ट्रेलिया, ये पहले स्थान पर है।
इसके बाद आपका चिली है, तीसरे स्थान पर आपका चीन है, इसके बाद आपका अर्जेंटीना, ब्राज़ील और जिम्बाब्वे है। तो याद रखिएगा, क्योंकि लिथियम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आने वाले समय में, तो आपको ये दो फैक्ट याद रखने हैं इसके साथ। लिथियम सेल निर्माण संयंत्र ये आपके आंध्र प्रदेश के तिरुपति में स्थापित किया गया है, ठीक है, तो याद रखिएगा। और इसकी जो क्षमता है वह 270 मेगावाट घंटा है। यह प्रतिदिन 10 एम्पियर हावर क्षमता के 20,000 सेल उत्पादन कर सकता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। पहला जो लिथियम सेल निर्माण संयंत्र है यह आपका तिरुपति आंध्र प्रदेश में स्थापित किया गया है। इसके बाद है आपका एशिया का सबसे बड़ा सीबीजी संयंत्र। सीबीजी क्या है आपका? कंप्रेस्ड बायोगैस है सीबीजी की फुल फॉर्म। तो ये आपके पंजाब के संगरूर में इसको स्थापित किया गया है, जिसमें जर्मनी की जो कंपनी है बर्बिया एजी, इसके सहयोग से इसको स्थापित किया गया है। यहाँ पे जो उत्पादन रहेगा अभी वर्तमान में छः टन प्रतिदिन सीबीजी का यहाँ उत्पादन होगा, ठीक है, तो ये पॉइंट याद। फ्रंटियर विश्व का जो सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है वह फ्रंटियर बन चुका है। नवंबर 2022 को विश्व के द्रुततम सुपर कंप्यूटरों की एक टॉप 500 सूची जारी की गई। इस सूची का यह साठवां संस्करण था। इसमें अमेरिका का सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर घोषित किया गया। तो आपको यहाँ पे केवल क्या याद रखना है, फ्रंटियर ये अमेरिका का सुपर कंप्यूटर है जो कि विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर बन गया है, ठीक है। यह विश्व का पहला एक्जा स्केल सुपर कंप्यूटर है। इस सब, इस सुपर कंप्यूटर का H P L high performance link pack score 1.102 exaflops है, तो ये एग्जा फ्लॉप पे काम करेगा। सुपर कंप्यूटर परम अनंत 2022 में आईआईटी गांधीनगर में सुपर कंप्यूटर परम अनंत को स्थापित किया गया। इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की एक संयुक्त पहल है। इस सुपर कंप्यूटर की जो अधिकतम प्रोसेसिंग स्पीड है वह 838 टेरा फ्लॉप्स है, ठीक है। परम कामरूप है। इसको राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आईआईटी गुवाहाटी में इस सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन किया। तो नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट का जो सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है वह ये परम कामरूप बन चुका है। परम पोरोल है ये एनआईटी तिरुचिरापल्ली में है। परम प्रवेगा ये आईआईएससी बेंगलुरु में है। परम गंगा आईआईटी रुड़की में स्थापित है। परम शिवाय ये आईआईटी बीएचयू में है। परम शक्ति आईआईटी खड़गपुर में है। परम ब्रह्मा ये आईआईएसईआर पुणे में है। परम शक्ति जवाहरलाल नेहरू उन्नत वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र बेंगलुरु में है। जबकि परम संगणक ये आईआईटी कानपुर में है। तो ये आप याद रख सकते हैं।
पहली स्वदेशी हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस, ये भारत की पहली स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन सेल बस है, जिसका विकास वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआईआर ने और एवं पुणे स्थित कंपनी केपीआईटी लिमिटेड के द्वारा किया गया है। 5G सेवाओं की ये शुरुआत हो गई है। एक अक्टूबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नई दिल्ली में भारत नई नई दिल्ली में भारत में 5G मोबाइल नेटवर्क सेवा की शुरुआत की। छठवीं इंडिया मोबाइल कांग्रेस का भी उद्घाटन किया। में व्यावसायिक तौर पर 5G सेवा लॉन्च करने वाली पहली कंपनी भारती एयरटेल बनी। तो आपको याद रखना है, भारत में 5G सेवाओं की शुरुआत हो चुकी है। 2G ethanol संयंत्र, ये आपके हरियाणा के पानीपत में इसकी स्थापना की गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 10 अगस्त 2022 को विश्व जैव ईंधन दिवस के अवसर पर इसका उद्घाटन किया गया। 2G ethanol का उत्पादन बायोमास और सेल्यूलोसिक सामग्री जैसे खोई, लकड़ी के कचरे, कृषि और वानिकी अवशेष, घास आदि से होता है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा यह संयंत्र पानीपत रिफाइनरी के निकट स्थित है। जीवन योजना मार्च 2019 में 2G ethanol परियोजनाओं की स्थापना हेतु एकीकृत जैव एथेनॉल परियोजनाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री जीवन योजना का प्रारंभ किया गया। इस योजना का पूरा नाम है प्रधानमंत्री जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल अवशेष निवारण योजना। इसमें इस योजना के तहत 2023-24 की अवधि के लिए कुल जो वित्तीय परिव्यय है उन्नीस सौ उनहत्तर दशमलव पाँच जीरो करोड़ रुपए रहेगा। इसके बाद है आपका अनाज आधारित देश का पहला एथेनॉल संयंत्र, यह बिहार के पूर्णिया जिले में स्थापित किया गया है। नैनो यूरिया संयंत्र के उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा कलोल गुजरात में नैनो यूरिया संयंत्र का उद्घाटन किया गया। यह संयंत्र प्रतिदिन 500 मिलीलीटर की लगभग डेढ़ लाख बोतलों का उत्पादन करेगा। यह इफ्को द्वारा विकसित है। इफ्को उत्तर भारत का पहला औद्योगिक जैव प्रौद्योगिकी पार्क, यह आप, यह पार्क आपके कठुआ जिला जम्मू कश्मीर में स्थित है, जिसमें पहला आपका कठुआ जिले में है तथा दूसरा जो पार्क है वह आपके कुपवाड़ा जिले में स्थित हंदवाड़ा में इसकी स्थापना की जाएगी। राष्ट्रीय जैव प्रौद्योगिकी पार्क योजना, इस योजना के तहत अभी तक देश में कुल नौ जैव प्रौद्योगिकी पार्कों की स्थापना की जा चुकी है। इसमें सबसे पहला है जैव प्रौद्योगिकी पार्क लखनऊ उत्तर प्रदेश, तो आप ये याद रख लीजिएगा। अजरबैजान एवं तजाकिस्तान, इनको मलेरिया मुक्त घोषित किया गया। मार्च 2023 में विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने अजरबैजान तथा तजाकिस्तान इन दोनों देशों को मलेरिया मुक्त घोषित किया है।
तो इस तरीके से वर्तमान में कुल बयालीस ऐसे देश हैं जिन्हें डब्ल्यू एच ओ द्वारा मलेरिया मुक्त घोषित किया जा चुका है। भारत का जो पड़ोसी देश श्रीलंका है, यह 2016 में मलेरिया मुक्त घोषित किया जा चुका है। मलेरिया रिपोर्ट 2022, यह रिपोर्ट डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जारी की गई। इस रिपोर्ट के अनुसार 2021 में वैश्विक स्तर पर दो सौ सैंतालीस मिलियन मलेरिया के कुल मामले दर्ज किए गए, जिनमें छः लाख उन्नीस हज़ार लोगों की मलेरिया से मृत्यु हुई है। लंपी प्रोवैक टीका 10 अगस्त 2022 को स्वदेशी टीका लंपी प्रोवैक लॉन्च किया गया। इसे केंद्रीय कृषि एवं कल्याण मंत्रालय मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया। यह टीका लंपी जो पशुओं में, विशेषकर गायों में जो एक रोग हो रहा था लंपी, उसके निदान के लिए इस टीके का विकास किया गया है। में दो संस्थान प्रमुख हैं, राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र हरियाणा तथा भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान केंद्र इज्जत नगर बरेली। इन दो संस्थानों की इस जो टीका है इसके विकास में महत्वपूर्ण भूमिका रही है। जो लंपी वायरस का जो पहला केस था भारत में 2019 में देखने को मिला था। अखिल भारतीय बाघ आकलन रिपोर्ट 2022 9 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अखिल भारतीय बाघ आकलन का जो रिपोर्ट है उसे जारी किया। इसमें भारत में बाघों की जो संख्या है वह बढ़कर तीन हज़ार एक सौ सड़सठ पहुंच चुकी है। तो आपको ये याद रखना है कि भारत में इस समय बाघों की जो संख्या है, वर्तमान में बाघों की संख्या तीन हज़ार एक सौ सड़सठ हो चुकी है। इससे पहले जो 2018 में बाघों की गणना हुई थी तब उनकी संख्या दो हज़ार नौ सौ सड़सठ दर्ज की गई थी। इस प्रकार 2018 से 2022 के मध्य भारत में बाघों की संख्या में छः दशमलव सात चार प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। कितने बाघ हैं ये आपका शिवालिक की जो पहाड़ियाँ तथा गंगा मैदान क्षेत्र है यहाँ पे 804 बाघ हैं। मध्य भारतीय क्षेत्र एवं पूर्वी घाट में ग्यारह सौ इकसठ बाघ हैं। पश्चिमी घाट क्षेत्र में 824 बाघ हैं। उत्तर पूर्वी पहाड़ी एवं ब्रह्मपुत्र के मैदान क्षेत्र में एक सौ चौरानवे बाघ हैं। कि सुंदरबन क्षेत्र में 100 बाघ हैं। इस तरीके से कुल तीस थ्री ज़ीरो एट ज़ीरो बाघों की संख्या है। प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूरे हुए हैं इस बार। एक अप्रैल 1973 को भारत में प्रोजेक्ट टाइगर को लॉन्च किया गया था। प्रोजेक्ट टाइगर विश्व में अपनी तरह की सबसे बड़ी प्रजाति संरक्षण पहल थी। 2023 में इस जो प्रोजेक्ट है इसके 50 वर्ष पूर्ण हुए। और प्रोजेक्ट टाइगर है इसके 50 वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में एक स्मारक सिक्का प्रधानमंत्री मोदी द्वारा जारी किया गया है।
इंडियन एनर्जी एक्सचेंज भारत का पहला कार्बन तटस्थ पावर एक्सचेंज ये बन चुका है। 14 दिसंबर 2022 को इंडियन एनर्जी एक्सचेंज कार्बन तटस्थ पावर एक्सचेंज घोषित किया गया। यह कार्बन तटस्थ घोषित होने वाला भारत का पहला पावर एक्सचेंज होगा। ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र 26 अक्टूबर 2022 को पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा दो भारतीय समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्रदान किया गया। इस प्रकार भारत के जो कुल 12 समुद्र तट हैं जिन्हें ब्लू फ्लैग का प्रमाण पत्र मिल चुका है। तो आपके जो दो समुद्र तट हैं इसमें आपका थुंडी तट मिनिकॉय है तथा कदमत तट है। ये दोनों ही आपके कहाँ पे आते हैं? लक्षद्वीप में आते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपके कुल टोटल अब बारह ऐसे तट हो चुके हैं जिन्हें ब्लू फ्लैग का प्रमाण पत्र मिल चुका है। ब्लू फ्लैग होता क्या है? फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन के द्वारा, फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन इसके द्वारा ब्लू फ्लैग सहित कुल पाँच कार्यक्रमों का संचालन किया जाता है। ब्लू फ्लैग समुद्र तटों, बंदरगाहों तथा नौका पर्यटन संचालकों को प्रदान किए जाने वाला विश्व का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त इको लेवल है। इसमें मतलब जिन तटों को यह दिया जा रहा है वह आपके सबसे स्वच्छ समुद्र तट माने जाएँगे, ठीक है। तो इस तिरपनवा बाघ अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा रानीपुर जो बाघ अभ्यारण्य है की अधिसूचना जारी की गई। रानीपुर रानीपुर बाघ अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में अवस्थित है। यह देश का तिरपनवा अभ्यारण्य होगा। भारत का पहला सिलेंडर लॉरिस अभ्यारण्य। तमिलनाडु सरकार ने भारत के पहले सिलेंडर लॉरिस अभ्यारण्य का गठन की अधिसूचना जारी की। इसे कदावुर सिलेंडर लॉरिस अभ्यारण्य के नाम से जाना जाएगा। इस अभ्यारण्य का विस्तार तमिलनाडु के करूर एवं डिंडीगुल जिलों में होगा। ये एक प्रकार का का नर वानर है, निशाचर प्राइमेट कहते हैं इसे। यह मुख्य रूप से आपके दक्षिण भारत और श्रीलंका के क्षेत्रों में पाया जाता है। देश का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व। तमिलनाडु सरकार द्वारा पाक की खाड़ी में देश का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व जो स्थापन स्थापित करने की अधिसूचना जारी की गई। तो ये जो डुगोंग है इसके बारे में याद रखिएगा, यह एक प्रकार का इसको आ, समुद्री गाय के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये समुद्री गाय के नाम से जाना जाता है। यह भारत में मन्नार की खाड़ी, पाक की खाड़ी और कच्छ की खाड़ी तथा अंडमान निकोबार में भी पाया जाता है। यह विश्व का सबसे बड़ा शाकाहारी स्तनपायी है, तो ये फैक्ट याद रखिएगा आप।
भारत का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार, सिक्किम में भारत का पहला हिमस्खलन जो निगरानी रडार है उसका उद्घाटन किया गया। इसको भारतीय थल सेना तथा रक्षा भू संचार, रक्षा भू सूचना विज्ञान और अनुसंधान प्रतिष्ठान द्वारा तैयार किया गया है। यह रडार जो है वो हिमस्खलन होने की जो हिमस्खलन होने पर सूचना देगा। तीन सेकंड के अंदर हिमस्खलन के बारे में यह जानकारी दे देगा, ठीक है। तराई हाथी अभ्यारण्य, तराई हाथी अभ्यारण्य यह तैंतीसवां हाथी अभ्यारण्य है, जबकि उत्तर प्रदेश का यह दूसरा अभ्यारण्य होगा, ठीक है। यह उत्तर प्रदेश के चार जिले लखीमपुर खीरी, बहराइच, पीलीभीत तथा शाहजहांपुर में फैला है, ठीक है। तो याद रखिएगा आप। पनडुब्बी रोधी पोत एंड्रोथ ये लॉन्च किया गया है 21 मार्च 2023 को। भारतीय नौसेना का पनडुब्बी रोधी पोत जिसका नाम है एंड्रोथ, इसे कलकत्ता के हुगली नदी में लॉन्च किया गया, ठीक है। तो ये याद रखिएगा आप, इसका नाम बस याद रखिएगा, पनडुब्बी रोधी पोत है ये, इसका नाम है एंड्रोथ, ठीक है। इसे कलकत्ता में, कलकत्ता की हुगली नदी में लॉन्च किया गया है, ठीक है। इसके बाद है आपका स्काई हॉक, ये भारत का पहला फाइव जी सक्षम ड्रोन है। विकास आई जी ड्रोन नामक एक स्टार्टअप कंपनी है, उसके द्वारा किया जाएगा। उड़ीसा के बुरला स्थित Veer Surendra Sai university of technology के उद्यमियों की महत्वपूर्ण भूमिका है इसमें। आईएनएस वागीर नौसेना में शामिल, ये स्कॉर्पियन श्रेणी की पांचवी स्टील्थ पनडुब्बी है जिसे मुंबई में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है। यह पश्चिमी नौसेना कमान के पनडुब्बी बेड़े का अंग होगी। स्कॉर्पियन श्रेणी में जो पहली पनडुब्बी थी वह आईएनएस कलवरी थी। इसके बाद आपकी दूसरी पनडुब्बी जिसका नाम था आईएनएस खंदेरी तथा इसके बाद थी आपकी आईएनएस करंज तथा चौथी जो पनडुब्बी थी वह थी आपकी आईएनएस वेला। तो आपको ये नाम याद रखिएगा। पहला है आपका आईएनएस कलवरी, इसके बाद है आपका आईएनएस खंदेरी तथा आईएनएस करंज, इसके बाद आपका आईएनएस वेला तथा अभी जो लॉन्च की गई है यह है आपकी आईएनएस वागीर। तो ये पांच नाम आपको याद रखनी है, ठीक है। ये स्कॉर्पियन श्रेणी की पांच स्टील्थ पनडुब्बियां हैं, ठीक है। इसके बाद है आपका पृथ्वी दो का सफल परीक्षण। 15 जून 2022 को भारत ने सतह से सतह पर मार करने वाली कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी दो का सफल परीक्षण किया। यह जो उड़ीसा में चांदीपुर परीक्षण रेंज है वहाँ से इसका परीक्षण किया गया था। यह इस मिसाइल का रात्रिकालीन परीक्षण था।
आईएनएस विक्रांत, पहला स्वदेशी विमानवाहक पोत। 2 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के पहले स्वदेशी विमानवाहक पोत को लॉन्च किया, को देश के नाम समर्पित किया। इस स्वदेशी विमानवाहक का नाम आईएनएस विक्रांत रखा गया है। आपको ये याद रखना है, आईएनएस विक्रांत देश का पहला स्वदेशी विमानवाहक पोत होगा। कोची स्थित कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड में आयोजित एक कार्यक्रम में इसे भारतीय नौसेना में शामिल किया गया। चलिए कुछ चर्चित व्यक्तित्वों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले जो राष्ट्रीय व्यक्तित्व हैं उनकी बात करते हैं। अजय सिंह, ये स्पाइस जेट के प्रमुख, वाणिज्य एवं उद्योग मंडल एसोचेम इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं, तो ये याद रखिएगा आप नाम। इसके बाद आपके माधव कौशिक, वरिष्ठ साहित्यकार हैं, इन्हें साहित्य अकादमी का अध्यक्ष बनाया गया है। बी बी आर सुब्रमण्यम, नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में इन्होंने इन्होंने पदभार ग्रहण किया है, तो ये इंपॉर्टेंट है नाम, याद रखिएगा आप। में नीति आयोग के जो वर्तमान उपाध्यक्ष हैं ये आपके सुमन बेरी रहेंगे, तो ये नाम भी याद रखिएगा। इसके बाद है आपका डॉक्टर बालकृष्ण विट्ठलदास दोषी, प्रसिद्ध वास्तुकार हैं, इनका निधन हो गया है 24 जनवरी 2023 को। इन्हें 2018 में प्रतिष्ठित प्रित्जर आर्किटेक्ट प्राइज मिला था। सुखविंदर सिंह सुक्खू, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ग्रहण की है। साथ ही मुकेश अग्निहोत्री ये उप मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। कुछ नए राज्यपाल हैं, उनके नाम याद रखिएगा आप। इसमें आपका ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा, ये लद्दाख के राज्यपाल बनाए गए हैं। इसके बाद रमेश बैस, ये महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं। राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर बिहार के, फागू चौहान मेघालय, ला गणेशन नागालैंड, अनुसुईया उइके मणिपुर, बिस्वा भूषण हरिचंदन छत्तीसगढ़, एस अब्दुल नजीर आंध्र प्रदेश, गुलाब चंद कटारिया असम, शिव प्रताप शुक्ल हिमाचल प्रदेश। तो ये के नए जो राज्यपाल हैं वो उनकी लिस्ट है। इसके बाद आपका न्यायमूर्ति धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, देश के पचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में इन्होंने शपथ ग्रहण की है। इस पद पर इन्होंने न्यायमूर्ति यू यू ललित का स्थान लिया है। न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी, कर्नाटक उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश, बाईसवें भारतीय विधि आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में इन्हें चुना गया है। आर वेंकट रमणी, उच्चतम न्यायालय के वरिष्ठ अधिवक्ता, देश के नए महान्यायवादी के रूप में इन्हें चुना गया है। एकनाथ शिंदे, महाराष्ट्र के बीसवें मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ग्रहण की। साथ ही जो महाराष्ट्र मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस थे, उन्होंने उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली।
देव सहायम पिल्लई। पोप फ्रांसिस द्वारा वेटिकन सिटी के सेंट पीटर्स बेसिलिका में आयोजित एक कार्यक्रम में इन्हें संत घोषित किया गया। ये मरणोपरांत इनको यह उपलब्धि हासिल हुई है। ये पहले भारतीय आम नागरिक हैं। का राजीव कुमार 25वें मुख्य निर्वाचन आयुक्त के रूप में इन्होंने पदभार ग्रहण किया। इस पद पर इन्होंने सुशील चंद्रा का स्थान लिया। नेपाल में हुए चुनावों के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में ये आमंत्रित रहे हैं। इसके बाद कुछ अन्य राष्ट्रीय व्यक्तित्व हैं, इनको देख लेते हैं। का सिद्धार्थ मोहंती, इन्हें एलआईसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इसके बाद आपके जी कृष्ण कुमार, ये बीपीसीएल भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन के नए अध्यक्ष हैं। प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, इन्हें देश का कार्यवाहक मुख्य सतर्कता आयुक्त सीबीसी नियुक्त किया गया है। के वी साजी नाबार्ड के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। राजीव लक्ष्मण करंदीकर, ये राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के नए अध्यक्ष हैं। हंसराज गंगाराम अहीर, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में इन्होंने पदभार ग्रहण किया। अरुण गोयल, देश के नए चुनाव आयुक्त के रूप में इन्होंने पदभार ग्रहण किया। इसके बाद है आपका संतोष कुमार यादव, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई के अध्यक्ष बनाए गए हैं। अनिल अनिल कुमार लाहौटी रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष तथा सीईओ बनाए गए हैं। गिरीश चंद्र मुर्मू, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इन्हें जेनेवा स्थित अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ के विदेशी लेखा परीक्षक चुना गया है। प्रवीण शर्मा, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के निर्देशक नियुक्त किए गए हैं। विक्रम देवदत्त, ये डीजीसीए नागर विमान महानिदेशालय के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं। सुंदर रमन राममूर्ति बीएसई के नए सीईओ इनको चुना गया है। इसके बाद आपका एन शांति कुमारी तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है। डॉक्टर सी वी आनंद बोस पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का पदभार ग्रहण किया है। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ये इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, थोड़े से आपके इनको याद रखिएगा, क्योंकि पश्चिम बंगाल में जो राज्य सरकार है तथा राज्यपाल के मध्य टकराव अक्सर देखने को मिलता रहता है, तो ये आपसे पूछे जा सकते हैं। सुब्रकांत पांडा सुब्रकांत पांडा इन्हें देश के प्रमुख जो व्यापारिक संगठन फिक्की है उसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। जनरल अनिल चौहान देश के दूसरे chief of defence staff CDS के रूप में इन्होंने पदभार ग्रहण किया।
गिरिधर अरमाने देश के नए रक्षा सचिव हैं। समीर बी कामत, इन्हें डीआरडीओ का अध्यक्ष बनाया गया है। नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआईआर की पहली महिला निदेशक नियुक्त किया गया, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है नाम, याद रखिएगा। संजय अरोड़ा दिल्ली के नए पुलिस आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। डॉक्टर माणिक साहा ये त्रिपुरा के ग्यारहवें मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ग्रहण की। के केशव महिंद्रा हैं, ये महिंद्रा ग्रुप के अध्यक्ष थे। सारा थॉमस ये मलयालम उपन्यासकार और लेखिका थी। ओपी कोहली, ओम प्रकाश कोहली ये गुजरात के पूर्व राज्यपाल थे। पंडित विजय कुमार किचलू प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक हैं। कि जमशेद जे ईरानी टाटा स्टील के पूर्व प्रबंध निदेशक, इन्हें स्टील मैन ऑफ इंडिया के नाम से प्रसिद्ध थे, इनका भी निधन हुआ है सर। इसके बाद साइरस मिस्त्री, ये उद्योगपति और टाटा समूह के पूर्व अध्यक्ष थे, इनका अभी आ, कुछ समय पहले ही रोड एक्सीडेंट में इनका निधन हुआ। इसके बाद राकेश झुंझुनवाला, ये प्रसिद्ध शेयर बाजार निवेशक एवं कारोबारी थे। इन्होंने हाल ही में निधन से कुछ समय पहले ही एयर आकाशा नाम से एक नई एयरलाइंस का जो है शुरुआत की। चर्चित खेल व्यक्तित्व हैं उनके बारे में जान लेते हैं। भगवानी देवी पंचानवे वर्षीय हरियाणा की एथलीट हैं। इन्होंने पोलैंड में संपन्न नवी world master athletics indoor championship में तीन स्वर्ण पदक जीते। लेसिंडा डेमस, ये अमेरिका की महिला धावक हैं। 2012 में 400 मीटर की जो बाधा दौड़ थी उसमें इन्होंने स्वर्ण पदक, इन्हें स्वर्ण पदक दिया गया है, क्योंकि उस समय रूस की नतालिया अंत्युक ने स्वर्ण पदक जीता था, जिन पे डोपिंग का केस हुआ तथा इसके बाद इनसे जो स्वर्ण है वापस ले लिया गया और लेसेंडा डेमस को यह स्वर्ण पदक दे दिया गया। अक्षदीप सिंह भारतीय एथलीट, इन्होंने जापान में आयोजित एशियाई पैदल चाल चैंपियनशिप में पुरुषों की 20 किलोमीटर स्पर्धा में स्वर्ण पदक हासिल किया तथा महिलाओं में प्रियंका गोस्वामी ने कांस्य पदक हासिल किया। बबीता फोगाट ये पूर्व भारतीय महिला पहलवान है, जिन्हें भारतीय कुश्ती महासंघ पर लगे आरोपों की जांच के लिए जो गठित कमेटी है उसमें उसकी निगरानी समिति में शामिल किया गया। एमसी मैरी कॉम इस समिति के अध्यक्ष हैं। इसमें योगेश्वर दत्त, तृप्ति मुरगुंडे, राधिका श्रीमान तथा राजेश राजगोपालन अन्य सदस्य के रूप में शामिल हैं। बेलिंडा क्लार्क ऑस्ट्रेलियाई महिला क्रिकेट टीम की पूर्व खिलाड़ी तथा कप्तान है। सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में बेलिंडा क्लार्क की कांस्य की प्रतिमा का अनावरण किया गया। यह पहली महिला क्रिकेटर है जिनकी मूर्ति स्थापित की गई है।